स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से आपके अपने यूट्यूब चैनल Modest Maths में। चलिए शुरू करते हैं हम लोग आज के इस मैथ्स के वीडियो को। 175 मीटर लंबी एक ट्रेन एक खंभे को 14 सेकंड में एवं 150 मीटर लंबी एक ट्रेन को जो 36 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से उसी दिशा में जा रही है 2 मिनट 10 सेकंड में पार कर जाती है। तो पहले ट्रेन की चाल क्या है? देखिए पूछा हम लोग से पहले ट्रेन की चाल, जो फर्स्ट ट्रेन है उसका चाल जो है क्या है। तो पहला ट्रेन का चाल के लिए हम लोगों को देखना ये है कि पहला ट्रेन का जो लंबाई जो है वो क्या है, 175 मीटर है और ये खंबे को पार कर रहा है। खंबा को पार करना मतलब अपने आप को पार करना, टाइम लेता है 14 सेकेंड। तो हम लोग को स्पीड निकालना है, स्पीड का फॉर्मूला होता है डिस्टेंस बाई टाइम। तो डिस्टेंस दिया हुआ है 175 मीटर और टाइम लेता है वो 14 सेकेंड। तो क्योंकि ये मीटर प्रति सेकंड में है, हम लोग को चाहिए किलोमीटर प्रति घंटा में, तो यहाँ पे जस्ट रिवर्स करना होगा अठारह बटा पाँच से इंटू इसको, और इसको शॉर्ट करते हैं तो पाँच से देखिए ये कट जाता है तीन और पाँच, सात से कटता है दो, सात से कटता है पाँच, दो से कटता है नौ। तो इंटू करने पे ये आ जाएगा हम लोगों के पास पैंतालीस किलोमीटर प्रति घंटा। तो यही इसका आंसर हो जाएगा। इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, पैंतालीस किलोमीटर प्रति घंटा। एक वर्गाकार प्लॉट का क्षेत्रफल सत्रह सौ चौंसठ मीटर स्क्वायर है। एक दूसरे वर्गाकार प्लॉट जो पहले प्लॉट से चार गुना बड़ा है उसका परिमाप क्या होगा? देखिए एक वर्गाकार प्लॉट है, ऐसा एक वर्ग के आकार का जो है प्लॉट है, तो चारों भुजा इसका क्या होता है, बराबर होता है। इसका क्षेत्रफल जो है दिया हुआ है, क्षेत्रफल सत्रह सौ चौंसठ मीटर स्क्वायर। तो क्षेत्रफल मतलब क्या होता है, ए भुजा स्क्वायर। एक नया क्षेत्रफल प्लॉट है जो कि पहले वाले से चार गुना है, चार गुना बड़ा है। तो अगर हम लोग को ए निकालना हो, इसका भुजा निकालना है, तो क्या हो जाएगा, ये अंडर रूट हो जाएगा। तो ये हो जाएगा सत्रह सौ चौंसठ। तो देखिए सत्रह सौ चौंसठ जो है किसका वर्ग है ये, तो ये है फोर्टी टू का। तो बयालीस इंटू बयालीस लिख सकते हैं इसको हम लोग, जबकि चार जो है इसको हम लोग लिख सकते हैं दो गुना दो। तो बाहर क्या आएगा, बाहर एक बयालीस आएगा और एक दो आएगा, तो मतलब कि ए बराबर लिख सकते हैं बयालीस गुना दो मतलब चौरासी। अब निकालना क्या हम लोगों को, नया वाला का परिमाप। तो परिमाप मतलब क्या होता है, फोर ए, फोर ए मतलब चार गुना भुजा तो चार है और ये है एटी फोर, इंटू करने पे हम लोगों के पास आएगा थ्री थ्री सिक्स मीटर। तो यही इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा। ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा। रमेश अपने पैंतालीस सौ का एक हिस्सा पाँच प्रतिशत वार्षिक साधारण ब्याज की दर से एवं शेष राशि छः प्रतिशत वार्षिक साधारण ब्याज की दर से उधार देता है। दो वर्ष बाद उसे दोनों निवेशों से ब्याज के रूप में चार सौ अस्सी रुपये प्राप्त होता है, तो पाँच प्रतिशत की दर से उसने कितना रुपये उधार दिया? देखिए बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है ये, और पिछले साल ये पूछा गया है क्वेश्चन। इस क्वेश्चन का लेवल भी बहुत अच्छा है। तो हम लोग पाँच प्रतिशत वाला जो राशि है उसको मान लेते हैं एक्स है, पाँच प्रतिशत वाला राशि को एक्स मान लेते हैं। तो सबसे पहले ये देख लेते हैं कि एस आई का जो फॉर्मूला है क्या होता है। एस आई का फॉर्मूला होता है P R T by hundred. इसी फार्मूला से हम लोग को इस क्वेश्चन को सॉल्व करना है, बनाना है। तो पहला वाला के लिए हम लोग पाँच प्रतिशत के लिए मान लिए एक्स इंटू फाइव और टाइम तो दो साल दिया हुआ है, बाई में क्या हो जाएगा हंड्रेड प्लस अब जो है शेष राशि क्या बचेगा, तो शेष राशि चार हज़ार पाँच सौ माइनस एक्स, रेट जो है सेकंड वाले के लिए छः प्रतिशत है तो इंटू सिक्स और टाइम तो दो साल ही है और बाई में क्या हो जाएगा हंड्रेड बराबर टोटल कितना ब्याज मिला था तो चार सौ अस्सी रुपये। अब इस दोनों का एलसीएम क्या होगा, तो एलसीएम जो है वो हो जाएगा सौ रुपया, मतलब सौ। इसको इंटू करेंगे तो यहाँ पे देखिए आ जाएगा पाँच दूनी दस हो जाएगा, दस एक्स प्लस ये बारह, बारह को पैंतालीस से इंटू कर देंगे तो पैंतालीस बारह हो जाएगा चौवन, चौवन चौवन दो बावन, ठीक है, बावन और दो चौवन, तो चौवन हज़ार इधर हो जाएगा और माइनस यहाँ पे हो जाएगा ये बारह एक्स बराबर में चार सौ अस्सी। सॉल्व करेंगे तो देखिए चौवन हज़ार माइनस में हो जाएगा दो एक्स और बराबर में ये इंटू होके बन जाएगा अड़तालीस हज़ार। अड़तालीस हज़ार को इधर लाएंगे और इस दो एक्स को उधर भेज देंगे तो फाइनली हम लोग के पास कुछ ऐसा आएगा, दो एक्स बराबर में हो जाएगा और छः हज़ार, या तो x बराबर बोल सकते हैं हम लोग x बराबर तीन हज़ार। तो इसी x को हम लोग को फाइंड करना था, तो x जो है हम लोगों के पास हो जाएगा तीन हज़ार। इस क्वेश्चन का सही आंसर जो है वो होगा ऑप्शन नंबर बी, तीन हज़ार। उम्मीद करता हूँ दोस्तों आप लोगों को ये क्वेश्चन समझ में आया होगा अच्छी तरह से। अगर आप लोग को ये वीडियो पसंद आ रहा है, सभी क्वेश्चन अच्छी तरह समझ में आ रहा है, तो इस वीडियो को जरूर लाइक करें। और अगर आप इस चैनल में नए हैं, अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है आपने, तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, ताकि प्रतिदिन आपको हमारे सभी वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास पहुंच जाए सबसे पहले। एक खेत में कुछ चरवाहों के साथ बयालीस भेड़, अड़तालीस मुर्गी और ग्यारह बैल है। यदि पैरों की कुल संख्या सिरों की कुल संख्या से दो सौ चौबीस अधिक हो तो चरवाहों की संख्या ज्ञात कीजिए। देखिए ये भी बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन का लेवल भी बहुत ही अच्छा है, बहुत ही शानदार क्वेश्चन है ये, जो पिछले साल एग्जाम में पूछा गया है। और इस टाइप के क्वेश्चन में अक्सर जो है स्टूडेंट फंस जाते हैं, लेकिन आज आप देखिए इस क्वेश्चन को कितना ही अच्छा तरीका से मैं आप लोगों को बताऊंगा। सबसे पहले आपको देखिए निकालना है हम लोग को क्या, चरवाहा। तो चरवाहा जो है उसको हम लोग मान लेते हैं एक्स। अब हम लोग सबसे पहले पैर का संख्या रखते हैं इस साइड में। तो देखिए बयालीस भेड़ है, तो पता है कि बयालीस भेड़ है तो पैर का संख्या इसका चार होता है, प्लस अड़तालीस मुर्गी है तो अड़तालीस मुर्गी के हिसाब से दो पैर होगा, प्लस ग्यारह बैल है तो ग्यारह इंटू चार पैर होगा, और चरवाहा एक्स माने हैं तो एक्स के हिसाब से दो पैर होगा। बयालीस बैल, ओ सॉरी भेड़, अड़तालीस मुर्गी, ग्यारह बैल और एक्स चरवाहा। अब माइनस करते हैं इसमें हम लोग क्या, तो पैर को, ओ सिर को, तो सिर कितना होगा, तो बयालीस सिर यहाँ पे, अड़तालीस सिर यहाँ पे, ग्यारह सिर यहाँ पे, तो जोड़ने से देखिए नब्बे और ग्यारह हो जाएगा एक सौ एक और प्लस एक्स, एक सौ एक प्लस एक्स। तो अंतर कितना का बताया था, अंतर बताया था दो सौ चौबीस का। अंतर देख रहे हैं आप, दो सौ चौबीस का दिया हुआ, दो सौ चौबीस अधिक है तो बराबर में लिखते हैं हम लोग दो सौ चौबीस, दो सौ चौबीस। अब इसको इंटू करते हैं हम लोग, तो देखिए इंटू करने पे ये आ जाएगा वन सिक्सटी एट प्लस यहाँ पे आएगा नाइन्टी सिक्स प्लस ये हो जाएगा फोर्टी फोर प्लस में ये two x minus one zero one और माइनस एक्स बराबर में दो सौ चौबीस। इस तीनों को जोड़ लेते हैं तो जोड़ने पे आएगा ये थ्री जीरो एट और ये दो एक्स प्लस में है और एक यहाँ पे माइनस में है, तो ये प्लस हो जाएगा एक्स, ये माइनस एक सौ एक उठ करके चला जाएगा उधर, तो उधर जाके दो सौ चौबीस में जुट जाएगा, तो जुट जाएगा तो ये हो जाएगा तीन सौ पच्चीस। अब ये तीन सौ आठ उधर चला जाएगा तो हम लोग को तो एक्स का ही वैल्यू चाहिए था, तो घट के ये हो जाएगा सेवनटीन, घट करके ये जो है तीन सौ पच्चीस माइनस तीन सौ आठ, तो एक्स का वैल्यू जो आएगा वो आएगा सत्रह। तो यही ऑप्शन नंबर डी इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा, मतलब वहाँ चरवाहों का संख्या जो है सत्रह था। चलिए इस वीडियो के लास्ट क्वेश्चन को देखते हैं हम लोग अब। एक सात मीटर इंटू चार मीटर इंटू बारह मीटर आकार वाले एक संदूक में दो मीटर इंटू सत्तर सेंटीमीटर इंटू साठ सेंटीमीटर आकार वाले अधिकतम कितने डिब्बे रखे जा सकते हैं? तो देखिए इस कंडीशन में हम लोग को दोनों का आयतन निकालना होता है और दोनों का आपस में डिवाइड करना होता है। तो पहले जो बड़ा वाला है उसको ऊपर रखेंगे और छोटा वाला से डिवाइड कर देंगे। तो आयतन क्या हो जाएगा इसका, एल बी एच दिया है तो एल बी एच डायरेक्ट निकाल लेंगे हम लोग। और ये ध्यान देना है कि फॉर्मेट सबका सेम होना चाहिए, तो अगर मीटर में है तो सबको मीटर में रखना होगा। तो ऊपर वाला तो मीटर में है, कोई दिक्कत नहीं है, seven into four into twelve, परंतु नीचे वाला जो है एक मीटर में है दो, बाकी दोनों सेंटीमीटर में है, तो इस दोनों को डिवाइड कर देंगे हम लोग सौ सौ से, तो ये मीटर में आ जाएगा। तो सत्तर को सौ से डिवाइड करेंगे तो ये हो जाएगा जीरो पॉइंट सेवन इंटू ये हो जाएगा जीरो पॉइंट सिक्स। तो देखिए इस दोनों का पॉइंट को वापस हटा देते हैं हम लोग अगर, तो ऊपर में क्या हो जाएगा दो जीरो बैठ जाएगा, मतलब सौ बैठा लेते हैं इसको हम लोग और अब काट देते हैं। सेवन से ये सेवन कट जाएगा, छः से ये बारह कट जाएगा दो बार में, ये दो और दो कट जाएगा, सौ और चार बचता है, तो इंटू करने पे ये आएगा दोस्तों चार सौ। तो यही चार सौ इसका आंसर होगा, ऑप्शन नंबर बी, मतलब इसमें अधिकतम जो है चार सौ संदूक रखा जा सकता है।
चलिए अब टाइम है क्वेश्चन फॉर you. ये क्वेश्चन है दोस्तों आप लोगों के लिए। एक रेलगाड़ी 70 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से एक 150 मीटर लंबे प्लेटफॉर्म को 18 सेकंड में पार करती है, तो रेलगाड़ी की लंबाई कितनी है? दोस्तों इस क्वेश्चन का सही जवाब आप लोगों को हमारे कमेंट बॉक्स में देना है। उम्मीद करता हूं आप सभी लोग इस क्वेश्चन का सही जवाब हमारे कमेंट बॉक्स में ज़रूर देंगे। इस वीडियो को देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।